नमस्कार दोस्तों, आप सभी को StudenTLIFE के यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। मैं Raushan Raj आप सभी के सामने उपस्थित हूँ। My dear friends, सबसे पहले तो आप सभी को नव वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएँ एवं ढेर सारा प्यार। My dear friends, यह वर्ष हम सब के लिए बहुत कुछ लेकर आने वाला है। My dear friends, यदि हम बात करें तो पिछले वर्ष अर्थात 2020 की, तो यह वर्ष हमारे लिए बहुत ही कठिनाइयों से भरा हुआ वर्ष था, क्योंकि इस वर्ष में हमें कोविड नाइन्टीन को देखने को मिला, जो शायद हम अपने ज़िंदगी में पहली बार देखे होंगे या फिर आने वाले समय में भी ऐसी समय हमें देखने को ना मिले। लेकिन बीते हुए वर्ष जैसा भी रहा, हम सब के लिए मैं यही कहूँगा कि बहुत अच्छा रहा, मिलता जुलता हुआ, क्योंकि हम सब उससे अर्थात इस महामारी से बचे रहें और सुरक्षित हैं। लेकिन दोस्तों, कुछ ऐसी बातें होती है जो हमें आने वाले कल के लिए प्रेरणा देती है, खुशी देती है और अपनी मंजिल की ओर बढ़ने का रास्ता देती है। तो my dear friends, यदि हम बात करें तो पिछले वर्ष जो कुछ हुआ या ना हुआ, उससे हमें यह नहीं सोचना है कि अब हमें गलत कर बैठे। हमें यह सोचना है कि पिछले बार जो हम सोचे थे या पिछले बार हमने जो गलतियाँ की थी उससे हम क्या सीख सकते हैं और इस वर्ष में हम नए वर्ष अर्थात 2021 में हम क्या कुछ ऐसा करें जिससे कि हमारा जो यह वर्ष है खुशियों से भरा हुआ रहे, सक्सेस से भरा हुआ रहे, अपने आप से भरा हुआ रहे। इसके लिए दोस्तों हमें कहीं ना कहीं आगे अपने जीवन में सक्सेस के लिए पाने के लिए, सफलता पाने के लिए कहीं ना कहीं हमें पीछे की ओर देखना बहुत ज़रूरी है और उससे हमें सीख लेकर आगे बढ़ने की ज़रूरत है। तो my dear friends, यदि हम बात करें तो इसके लिए तो सबसे पहले आपको क्या करना है, पिछले वर्ष या आप पहले इस वर्ष से पहले आपने जो कुछ भी सोचा है सबसे पहले तो उसको आपको एक नोटबुक बना लेना है। लिखना है कि हमने पिछले वर्ष क्या-क्या काम करने की कोशिश की थी जो हमसे नहीं हो पाया है, या फिर हम क्या करना चाहते हैं कुछ ऐसा नया जो कि आगे हमारा भविष्य में काम दे। यदि my dear friends आपका जो भी प्लान बनाया है उससे आप क्या कीजिए, एक कॉपी और पेन लेकर बैठिए और उसे वहाँ पे लिख डालिए। जब आप दोस्तों ऐसा करते हैं, इससे आपको यह फ़ायदा होती है कि आपका जो एम है, गोल है, वह बिल्कुल ही स्पष्ट हो जाता है, एकदम स्पष्ट हो जाता है। तो my dear friends, आप सभी लोग इस नए वर्ष में कुछ ना कुछ अपना गोल ज़रूर बनाए होंगे। My dear friends, यदि आप कुछ गोल बनाए हैं तो सबसे पहले आप उस गोल को ज़रूर लिखिए और उसे आगे बढ़ाने का प्रयास कीजिए। My dear friends, यदि आप इस वर्ष अर्थात 2021 में आप 5-6 दिन टाइम देकर भी अपने ज़िंदगी का मात्र साल भर का 5 गोले बनाइए, 5 ऐसे सक्सेस नियम बनाइए जो आपको सफलता की राह पर पहुंचा दे, आपकी मंजिल को मिला दे। यदि आप ऐसे 5 नियम बना लेते हैं तो मैं मानता हूं कि यह जो वर्ष है आपका है और इस वर्ष को आप अपनी खुद हाथों से चलाएंगे। My dear friends, आपका जो भी नियम हो, कानून हो, जैसा भी हो, सिर्फ 5 बना लेना है। क्योंकि दोस्तों हम सब अपने ज़िंदगी में बहुत बार ऐसे टाइम आए होंगे कि हमने अपना कुछ गोल बनाया है लेकिन वह पूरा नहीं हुआ है, खाली अधूरा चला गया है। लेकिन दोस्तों इस वर्ष हमें यह गलती को दोहराना नहीं है। सबसे पहले तो यह कमेंट करना है कि जो हम वादा करेंगे वह वादा को इस वर्ष पूरा करना है। My dear friends, इसके लिए आपको क्या करना है, वादा करते समय बहुत लंबा नहीं कर देना है, छोटा छोटा करना है, टुकड़ों में बांट कर करना है। जैसे सबसे पहले आप क्या कीजिए कि सुबह उठना है, आपका जितना भी टाइम बनाए 5 6 4, उस टाइम पे आपको क्या करना है, उठ जाना है। उसके बाद आपका जो अगला नियम होगा उसे क्या करना है, फॉलो करना है। यदि my dear friends एक एक कर आप बढ़ाएंगे।
एक एक नियम को आप आगे बढ़ाएंगे तो आपका जो लक्ष्य है वह बहुत ही आसान हो जाएगा। यदि my dear friends पांच लक्ष्य आप बनाएं और पांचों को एक बार ही लागू कर देंगे तो शायद यह असंभव हो जाए और आप अपने वादे को तोड़ दें। तो my dear friends, हमें अपने वादे को तोड़ना नहीं है, हमें क्या करना है, अपने वादे को बनाए हुए रखना है और हमें एक एक लक्ष्य को क्या करना है, एक एक नियम को, एक एक लक्ष्य को हमें धीरे धीरे पाना है। ठीक है, सबसे पहले आपका जो नियम है उसे अपनाएं, उसके बाद दूसरा, उसके बाद तीसरा, उसके बाद चौथा। लेकिन दोस्तों इस टोटल नियम में एक बात और ध्यान रखना है कि जब भी आप पहला नियम को अपनाएं उस समय आप यह बिल्कुल ही स्पष्ट हो लें कि यह नियम अब हम फॉलो कर सकते हैं बिना किसी के कहे हुए। यदि आप ऐसा करते हैं तो शायद आप एक अचीव कुछ ना कुछ कर लिए हैं, आप एक मंजिल को पा लिए हैं। तो हमारे फ्रेंड्स, यह वर्ष आपका है और आप इस वर्ष को खुद चला रहे हैं। यह वर्ष आपके लिए दूसरा कोई नहीं चला रहा है, बल्कि आप खुद चला रहे हैं। तो हमारे फ्रेंड्स, आशा है कि यह वर्ष आप कुछ ऐसे करेंगे जिससे कि आपका लक्ष्य है जो आपके मिले। तो बस दोस्तों इतना ही, नमस्कार।